दोस्तों नेटवर्किंग के दुनिया में कोई भी आते है तो सोचते मैं तुरंत करोर पती बन जाओंगा तो दोस्तों ऐसा पॉसिबल नहीं है दोस्तों उसके लिए आपको डेडिकेशन, आपकी मेहनत, आपकी जुनून और लेर्णिंग बहुत इनपोडेंसी है सबसे पहले तो आपको सीखना पड़ेगा जिस प्लेटफार्म में आपको अच्छी तरह से सीखना पड़ेगा टोटल वर्क उस प्लेटफार्म का जब उस platform को work आप सीख जाओगे तो फिर जब आप आगे move करोगे तो आपको किसी तरह की परिशानी नहीं होगी आप guarantee है उस मुकाम तक पहुँच जाओगे वो सीखते हुए और आगे बढ़ते हुए जब उस वक्त आप महनात और dedication से work करोगे तो guarantee आपको success मिलेगी आपको founder में जरूर से जरूर पहुच जोगे दोस्तो networking का job में बहुत difference है जो job करते हैं जो बंदे को salary मिलती है उनकी starting stipend 20,000 क्यों ना हो 25,000 क्यों ना हो 50,000 क्यों ना हो लाग रुपे क्यों ना हो जब वो 20 साल 25 साल नोक्री करता है नोक्री करने के बाद उसकी life नोक्री जैसी ही रहती है यानि वो lifetime नोकर बनकर ही रहता है लेकिन आप खुद की business जब आप करते हो net rating system में तो दोस्तो आप आपकी खुद की मालिक आप खुद रहते हो और जानते हो दोस्तो शुरुआती दौर में तो no doubt एक साल दो साल चीन साल चार साल में आप शुरुआती दौर में 20, 25, 30, 35, 40 ऐसे करके जरूर कमाओगे लेकिन अगर वो पूरी learning लेकर अगर उस तरह सो उस platform में अगर दूम मचा दिये तो दोस्तो चार for five साल के अंदर में आप और स्कूप आउंडर के अंदर में चले जाओगे, आप कितने कोफाउंडर आपके नीचे में आ जाएगें वो मैं नहीं बता सकता लेकिन वो डेडिकेशन चाहिए आपके अंदर में और वो जॉब बले बंदे 60 यर्स जैसे उनकी कॉंप्लीट हो जाएगी तो रिटार्मेंट हो जाएगे एक मोटा पैसा उनको मिल जाएगा 20 लाग, 30 लाग, 40 लाग उसको लेकर वो जिन्दगी पर पार करेंगे ऐसा आएगा नौबत कि उनको खाने का उसके बाद उस पैसे से बचेगा भी नहीं क्यूंकि आप अच्छी तरह जानते हो रिटार्मेंट लाइफ के बाद क्या-क्या होता है लेकिन अगर नेट्वर्किंग सिस्टम में आ गए यार अगर उस सिस्टम को फॉलो करके सीख कर अगर मूफ कर दिये तो दोस्तों आपका परिवार और आप खोद कभी भूखा नहीं मरोगे आपके साथ पूस्त खाते खाते ठक जाएंगे लेकिन उसकी कमी नहीं होगी और साथ में आपके टीम के जितने भी मेंबर्स हैं सब को जो इंकम देने का रस्ता आपने दिखा दिया ओ लाइफ टेम आपको सैलूट करेंगे जिन्दिगी में कभी आपको नहीं भूलेंगे तो ये पावरें नेटवर्किंग करें तो दोस्तो नेटवर्किंग के सिस्टम को फॉलो करो जो बंदा नेटवर्किंग अगर सीख गिया तो निस्ची तक काम्याब इंसान बनेगा दोस्तो बहुत बुरा निकावत है कि अधीग जो जानते हैं अपने आपको ज़्यादा बुर्दिमान समझते हैं वो नेटवर्किंग के सिस्टम में फेलियर हो जाते हैं क्यों पता है दोस्तो क्योंकि देखना नेटवर्किंग सिस्टम में बहुत सारे ऐसे काम्याब इंसान बने हैं जो पढ़ने लिखने में कमजोर है बहुत सारे इसे बंदे हैं तो जो टेलेंटेट बंदर रहता है न वो सोचता है कि नेट्वर्की के दुनिया में जब इतने कम पढ़े लिखे इंसान जब करोरपती बन गए है तो मैं तो यार बहुत इसली तरीके से बन जाओंगा तो वही उनका जो सोच होता है घमंड वाला सोच उनको फेलियर की राक्यों देखाता है उसके बाद जाकर आओ बंदा क्या करता है नेट्वर्कीं के सिस्टम को गलत साविच करने की कोशिश करता है लेकिन वह यह नहीं यांता कि वह ज्यादा पढ़ा लिखा है इंसान एक ज करना दोस्तों अपके टीम के साथ इंप्लिमेंट करना आगे परना गैरेंटिया आप सबकी कदम चुमेंगी सफलता देश अपला है बालस मां खर शींप्लिमेंग के साथ जब चुमेंगी झाल झाल झाल